फिर से स्वागत करती हूँ मेरे YouTube channel daily recipes में। आज मेरे पास रात की बहुत सारी सब्ज़ी बची हुई है। अब इसको इस्तेमाल करके कुछ बढ़िया सा नाश्ता बनाया जाए, ऐसा मैंने आज सोचा है। तो चलिए शुरू करते हैं और बनाते हैं एक बढ़िया सा टेस्टी सा नाश्ता। एक कढ़ाई ली है, तीन कटोरी सूजी का मैंने इस्तेमाल किया है। छः लोगों के लिए नाश्ता बनने वाला है तो तीन कटोरी मैंने छः लोगों के लिए सूजी इस्तेमाल की है। अब इसको हमने बिल्कुल धीमी आंच पर पाँच से छः मिनट तक भून लेना है। हमने सूजी का रंग नहीं बदलना है, इस बात का बहुत ही ध्यान रखना है। सिर्फ सूजी को हमने धीमी आंच पर पकाना है और इसका कच्चापन निकाल देना है। एक चम्मच desi ghee डाल देंगे, इससे सूजी भुनने में बहुत ही आसानी होगी और सूजी का रंग भी नहीं बदलेगा। अगर आप बिना घी के सूजी भूनेंगे तो वो बहुत जल्दी ब्राउन होनी शुरू हो जाएगी और ब्राउन हमने सूजी नहीं करनी है। तो जैसे ही घी मेल्ट होगा और देखिए सूजी धीरे-धीरे जब भुनेगी और इसका रंग भी नहीं बदलेगा। तो सूजी को थोड़ा सा घी डालकर ही भून लीजिए, ज़्यादा घी डालने की ज़रूरत नहीं है। अब देखिए तीन कटोरी मैंने सूजी ली थी तो उसमें सिर्फ एक चम्मच ही घी मैंने डाला है। तो पाँच से छः मिनट हो गए हैं सूजी को भूनते हुए। अब इसको गैस से नीचे उतार लेते हैं और उसी कढ़ाई में लेंगे दो बड़े चम्मच तेल। यहाँ पर मैंने रिफाइंड ऑयल का इस्तेमाल किया है, आप चाहें तो desi ghee का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर सरसों का तेल का इस्तेमाल मत कीजिए। अब इसमें डालेंगे एक बड़ा चम्मच चने की दाल। जी हाँ, सबसे पहले हम चने की दाल डालेंगे और इसको भी धीमी आंच पर ही हम भून लेंगे। चने की दाल को भी हम बिल्कुल धीमी आंच पर ही भूनेंगे। अब तक की जितनी भी हमने प्रोसेस की है, जो भी चीज़ें हमने पकाई हैं, वो सारी धीमी आंच पर ही पकाई हैं। तो चने की दाल को भी हम बिल्कुल धीमी आंच पर ही भूनेंगे, क्योंकि इसका भी हमने रंग नहीं बदलना। तो इसको भी दो से तीन मिनट तक हम धीमी आंच पर भूनेंगे। अब देखिए दो से तीन मिनट हो गई है चने की दाल को भूनते हुए और इसका रंग नहीं बदला है। अगर आप आंच को तेज़ कर देंगे तो इसका रंग बदल जाएगा और वो हमें बिल्कुल नहीं चाहिए। तो चने की दाल भूनने के बाद अब इसमें हम डालेंगे सूखी लाल मिर्चें। यहाँ पर मैं जो भी सामान डाल रही हूँ वो तीन कटोरी सूजी के हिसाब से डाल रही हूँ। तो आप भी इस बात का ध्यान रखिए कि क्वांटिटी यहाँ पर मेरे सामान की ज़्यादा है। अगर आप थोड़ा सामान बना रहे हैं तो क्वांटिटी भी उसके हिसाब से कम हो जाएगी। तो सूखी लाल मिर्चें भी धीमी आंच पर ही हमने एक मिनट तक भूननी है और उसके साथ ही मैंने इसमें डाल दिए हैं एक छोटा चम्मच राई।
अगर आप राई का इस्तेमाल नहीं करना चाहते तो इसके बदले आप सरसों का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब एक से दो मिनट तक धीमी आंच पर इन तीनों चीज़ों को भून लीजिए लगातार चलाते हुए। जब ये चीज़ें भुन जाए और राई क्रैक्स करने लग जाए, यानी कि फूटने लग जाए, तब इसमें डालिए कड़ी पत्ता। पंद्रह से बीस कड़ी पत्ते का मैंने इस्तेमाल किया है। अब इसको भी धीमी आंच पर ज़्यादा देर नहीं भूनना, सिर्फ एक से दो मिनट। अब इसके बाद हमने डालना है बारीक कटा हुआ प्याज। एक मीडियम साइज़ के प्याज का मैंने इस्तेमाल किया है और सात से आठ हरी मिर्चें। इनको भी हम धीमी आंच पर ही भूनेंगे और यहाँ पर प्याज का भी हमने रंग नहीं बदलना, यानी कि जो भी चीज़ें हमने डाली हैं किसी का भी अब तक रंग नहीं बदला है। दो से तीन मिनट हो गई हैं प्याज को भी भूनते हुए और देखिए प्याज सिर्फ ट्रांसपेरेंट हो गई हैं और ये लाल नहीं किए हैं हमने। अब इसमें डालेंगे भुनी हुई मूंगफली। अगर आप कच्ची मूंगफली का इस्तेमाल करते हैं तो सबसे पहले, यानी कि जब दाल हमने डाली थी तो उससे भी पहले हमने थोड़ा सा मूंगफली को रोस्ट कर लेना है। लेकिन मैंने यहाँ पर भुनी हुई मूंगफली का इस्तेमाल किया है तो मैंने इस स्टेज पर आके मूंगफली को डाला है। इस बात का आपने बहुत ही ज़्यादा खास ध्यान रखना है। अब इसमें कुछ सूखे मसाले डालेंगे। आधा चम्मच मैंने इसमें लाल मिर्च पाउडर डाली है, आधा चम्मच नमक डाला है और आधा चम्मच मैंने इसमें धनिया पाउडर डाला है। मसाले कम क्यों रखे हैं? तीन कप हमारी सूजी है और मसाले मैंने सिर्फ आधा आधा चम्मच डाले हैं। वो इसलिए क्योंकि सब्जी में भी पहले से ही काफ़ी मसाले हैं, तो सब्जी के मसाले के अकॉर्डिंग ही हम इसमें मसाले डालेंगे। अगर आपकी सब्ज़ी में मसाले कम हैं तो आप इसमें थोड़े ज़्यादा मसाले डाल सकते हैं। यहाँ पर मैंने अब जो हमारी सब्ज़ी बची हुई थी, आलू और गाजर और मटर की सब्ज़ी, वो मैंने इसमें डाल दी है। अब सब्ज़ी में थोड़ा ग्रेवीनेस है, यानी कि पानी है, तो पानी भी हम थोड़ा सा इस चीज़ को ध्यान में रखते हुए डालेंगे। तीन कटोरी सूजी है तो तीन कटोरी सूजी के हिसाब से इसमें मैं तीन ग्लास पानी डाल दे वाली हूँ। यहाँ पर मैंने रेगुलर जो ग्लास होता है उसका इस्तेमाल किया है। पानी सब्ज़ी में भी था तो तीन ग्लास पानी मैंने इसमें डाला है, जो काफ़ी रहेगा। अब देखिए, अब इसमें हमने कुछ नहीं करना, बस एक उबाल आने तक इसको हम पकाएंगे। बीच में जब एक बार मिला के इसमें हम थोड़े से काजू डाल देंगे। काजू बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आप चाहते हैं डालना तो डाल दीजिए, नहीं तो डालना चाहते तो कोई बात नहीं। लेकिन काजू डालने से इसकी थोड़ी सी जो लुक है वो बहुत ही अच्छी हो जाएगी और एकदम रेस्टोरेंट जैसा स्टाइल आपको इसमें नज़र आएगा। तो इसमें अब मैं पंद्रह से बीस काजू डालने वाली हूँ। बस अब इनको एक बार अच्छे से मिला के, ताकि सारे मसाले आपस में मिक्स हो जाएं और एक तेज़ आंच करके अब इसको उबाल देना है। तो आप देखिए कि मैंने शुरू से लेके अब तक आंच धीमी रखी थी, लेकिन अब पानी को उबलने के लिए हमने आँच को तेज़ कर दिया है। बस अब इसमें जो भुनी हुई सूजी है वो फटाफट से मिला देनी है। यहाँ पर फिर से आप आँच को धीमा कर लीजिए और फटाफट से सूजी को मिला लीजिए, नहीं तो फिर गुठलियाँ पड़ सकती हैं। तो फिर से हमने आँच को बिल्कुल धीमा कर दिया है और इसको दो से तीन मिनट तक हम पकाएँगे। सब्ज़ी हमारी पहले से पकी हुई थी, इसलिए ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। सूजी भी पहले से हमने भून ली थी तो ज़्यादा टाइम नहीं लगने वाला है। बस अब फिर से इसमें डालेंगे एक छोटा चम्मच desi ghee. Desi ghee और काजू हमारी इस नाश्ते को एक अच्छा सा और टेस्टी सा लुक तो देगा ही, साथ में इसमें रिचनेस भी बढ़ा देगा। तो लीजिए, बढ़िया सा हमारा upma कहिए या फिर bachi hui sabji ka nashta कहिए, आप कुछ भी बोल सकते हैं, लेकिन ये इतना टेस्टी है कि आपको लगेगा कि हर रोज़ अगर सब्ज़ी बचती है तो हम यही नाश्ता बना लें। सब्ज़ी का इस्तेमाल हो गया, नाश्ता भी हो गया। बहुत ही हेल्दी और बहुत ही टेस्टी आज का हमारा नाश्ता बन गया है। तो लीजिए, यहाँ पर हो गया है अब आम के आम और गुठलियों के दाम, क्योंकि हमारी सब्ज़ी का भी इस्तेमाल हो गया और एक नई डिश भी बनकर तैयार हो गई है। तो तैयार है हमारा आज का नाश्ता। अगर आपके पास सब्ज़ी बच जाए तो इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें, आप इसके फ़ैन हो जाएंगे। आज की वीडियो या आज की रेसिपी आपको ज़रा भी अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आपका एक लाइक मुझे बहुत ज़्यादा मोटिवेट करता है। देखने के लिए थैंक यू।